हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे चैनल tech guru में। Friends आज का थंबनेल देखकर आप ये तो समझ ही गए होंगे कि आज का वीडियो हमारा किस टॉपिक पर है। तो हाँ, हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि क्या इंडिया में PUBG को बैन किया जा रहा है। तो Friends एक्चुअली में है क्या, ये र्यूमर्स बहुत जगह उड़ रहा है, कई वेबसाइट्स में ये र्यूमर चल रहा है कि PUBG को इंडिया में बैन किया जा रहा है, क्योंकि इंडियन आर्मी ने अपने सोल्जर्स के लिए PUBG को बैन कर दिया है। एक्चुअली है क्या कि इंडियन आर्मी ने अपने सोल्जर्स के लिए कई सारी ऐप्स को बैन वेल पहले से ही कर रखा है, जैसे कि इंस्टाग्राम और फेसबुक चलाने की भी आज़ादी उन लोगों को नहीं होती है, क्योंकि उनका जो मामला होता है बहुत ही हाई सिक्योरिटी और हाई प्राइवेसी का मामला होता है। तो इसलिए ज़रूरी नहीं है कि इंडियन आर्मी के लिए, इंडियन आर्मी के सोल्जर्स के लिए जो ऐप बैन बैंड हैं वो ऐप हमारे सिविलियंस के लिए भी बैन हो। पर इसमें एक मामला ये आता है Friends कि इन ऐप्स को यूज़ करने में जो हमारे डेटा लीक हो रहा है उसके रिगार्डिंग हो सकता है कि इस इन ऐप्स को बैन कर दिया जाए। तो आइए वीडियो को जल्दी से शुरू करते हैं और मैं बताता हूं कि क्या PUBG ban होने वाला है या नहीं। तो Friends बात यह है कि PUBG एक सबसे पहली चीज़ मैं बता दूं आपको कि PUBG एक साउथ कोरियन गेम है, इसमें इससे इसमें चाइना का कोई भी लेना देना नहीं है। बट एक इसमें क्लॉज ये है कि चाइना के टेंसेंट गेम कंपनी जो है उसका बहुत बड़ा शेयर इस PUBG गेम के साथ है। टेंसेंट गेम कंपनी चाइना विश्व की सबसे बड़ी गेम डेवलपिंग कंपनी है Friends. बट बात ये है, मेन इस फैक्टर इसमें ये आता है Friends कि हम इन ऐप्स को जब हम इंस्टॉल करते हैं, ये ऐप हम लोग से ये ऐप्स हम लोगों से बहुत सारी परमिशंस मांगते हैं कि ये भी अलाउ कर दीजिए, ये भी अलाउ कर दीजिए, ये भी अलाउ कर दीजिए, तो उससे हमारा डाटा लीक होता है। तो यह डाटा लीक होने का, डाटा कलेक्शन होने का बहुत बड़ा काम चल रहा है Friends, कि डाटा कलेक्शन का बहुत बड़ा बाजार चल रहा है, जिसका मिसयूज़ अगर हमारे इंडिया के अगेंस्ट हो गया या किसी भी कंट्री के अगेंस्ट हो गया तो वो कंट्री की इकॉनमी और उस कंट्री को बहुत बड़ा नुकसान पहुंच सकता है। तो माइट भी हो सकता है कि इन PUBG को भी बैन कर दिया जाए। हालांकि जैसा कि आप लोग सभी लोग जानते हैं कि लास्ट मंथ 59 ऐप्स को इंडिया ने बैन किया था, क्योंकि इंडिया और चाइना के बीच में कुछ जियो जियोपॉलिटिकल टेंशन चल रहे थे, उसको लेकर के इंडिया ने 59 ऐप्स को बैन किया था, जिसमें कि मैं कुछ बता देता हूं आपको, जिसमें से टिकटॉक, शेयर it, कवाई, यूसी ब्राउज़र जैसे, या शेन हो गए, या हेलो ऐप हो गया, लाइकी हो गया, you UC news हो गया, क्लब फैक्ट्री हो गया, या हागो हो गया, इस टाइप के बहुत सारे ऐप्स को इंडिया ने बैन कर दिया, जिसमें कि कई लोगों के कैरियर लगे हुए थे, लोग बहुत ही मन से उसमें काम कर रहे थे, कैरियर डेवलप कर रहे थे, कैरियर कई लोगों का इनफैक्ट डेवलप हो भी गया था, लोग पैसे कमा भी रहे थे उनसे, उनका सबका दिल टूट गया। तो और सबसे बड़ा एक झटका अब और लगने वाला है कि हो सकता है कि PUBG को भी बैन कर दिया जाए, ऐसे बातें आ रही हैं, क्योंकि अभी 59 ऐप्स को बैन करने के बाद इंडिया ने इन ऐप्स के जो क्लोन वर्जन्स चल रहे थे, जैसे यूसी ब्राउज़र का यूसी न्यूज़ चल रहा था, टिकटॉक का टिकटॉक लाइट चल रहा था, इनका जो क्लोन वर्जन या लाइट वर्जन्स चल रहे थे, 47 लाइट वर्जन्स को भी, लाइट Chinese apps को भी इंडिया ने बैन कर दिया है। तो इसीलिए पॉसिबिलिटीज़ बताई जा रही हैं कि PUBG को भी शायद बैन कर दिया जाए। बट इन ऐप्स को बैन करने का सिर्फ एक ही रीज़न था, क्योंकि नेशनल सिक्योरिटी को बचाने के लिए इंफॉर्मेशन technology की एक्ट की धारा 69A के तहत इन सभी ऐप्स को बैन किया गया था Friends.
तो यही बात है कि हो सकता है कि PUBG को भी बैन कर दिया जाए, बट PUBG का अभी चाइना से कोई बहुत ज़्यादा सरोकार है नहीं, ये साउथ कोरियन कंपनी है। और अगर हो सकता है इसका कोई नया अपडेट आ जाए जिसमें ये अपनी प्राइवेसी को अपग्रेड कर लें, ज़्यादा डाटा ना मांगे। हालांकि PUBG बहुत ज़्यादा परमिशंस नहीं मांगता है, फिर भी एक जियोपॉलिटिकल टेंशन्स होने की वजह से मे बी माइट भी हो सकता है कि PUBG को भी बैन कर दिया जाए। तो आप लोग अपना दिल थाम के रखिए। आप कई लोगों के करियर बना, कई लोगों ने इसमें अपना करियर बनाया था, कई लोग इसमें स्ट्रीमिंग करते थे और कई लोग अच्छा खासा इसमें इसमें ऊंचाइयों पर पहुंच गए थे PUBG की स्ट्रीमिंग करके। तो नेशनल सिक्योरिटी से बढ़ करके किसी का करियर तो नहीं हो सकता है फ्रेंड्स। इसलिए मैं आप लोगों से यही कहना चाहूँगा कि अगर हो सके तो हमारी कंट्री के प्राइवेसी को बचाने के लिए आप अपना करियर चेंज कर सकते हैं, बट हम अपनी प्राइवेसी को नुकसान नहीं पहुंचा सकते। तो इन ऐप्स को ज़रूर बैन कर देना चाहिए अगर नेशनल सिक्योरिटी का कोई मामला आता है तो। और मुझे उम्मीद है कि मेरे हमारे देशवासी भी ऐसे नहीं हैं, हमारे फ्रेंड्स भी ऐसे नहीं हैं कि नेशनल सिक्योरिटी के मामले को छोड़ करके वो अपने करियर को देखेंगे या PUBG जैसे गेम को देखेंगे। तो फ्रेंड्स मैं आप लोगों से यही कहना चाहता हूं कि अभी आप लोग किसी भी तरीके से परेशान मत होइए, घबराइए मत कि इंडिया में PUBG को बैन किया जा रहा है या किसी भी तरीके के र्यूमर्स पर मत जाइए, क्योंकि अभी किसी भी तरीके का ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं हुआ है। हालांकि यह बात सच है कि इंडिया के रडार में जो ढाई सौ से ज़्यादा ऐप्स हैं, Chinese apps हैं, उसमें PUBG और RESSO भी आते हैं, बट इसका कोई अभी ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं हुआ है कि PUBG को भी बैन किया जा रहा है। हाँ, PUBG इतना पॉपुलर गेम है हमारे इंडिया में, 10 करोड़ से ज़्यादा इसकी डाउनलोड्स हो चुके हैं। 25 जुलाई 2019 को ही लॉन्च हुआ था ये, और इतनी जल्दी इसके 10 करोड़ से ज़्यादा लॉन्च हो, डाउनलोड्स हो चुके हैं। तो हो सकता है इसे बैन ना किया जाए या इसका कोई अपग्रेडेटेड वर्जन आ जाए या कोई इसकी प्राइवेसी अपडेट कर दी जाए, तो हो सकता है इस पर बैन ना लगे। फिलहाल PUBG बहुत ज़्यादा हमसे डाटा मांगता भी नहीं है। लेकिन मैं आप लोगों को ये भी बता देना चाहता हूँ फ्रेंड्स कि इससे सिमिलर मिलता जुलता एक गेम और भी है जिसका नाम है फ्री फायर। फ्री फायर आप लोग खेल सकते हैं। फ्री फायर में आप स्ट्रीमिंग करके अपना करियर बिल्डअप कर सकते हैं, उसको आप देख सकते हैं, वो भी बहुत अच्छा गेम है। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो को मैं बस यहीं पर एंड करता हूँ। उम्मीद करता हूँ वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो फ्रेंड्स इसे लाइक और कमेंट करना मत भूलिएगा। चैनल को कर दीजिएगा सब्सक्राइब और नीचे दी हुई बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरे द्वारा लेटेस्ट और अपडेटेड वीडियोस का नोटिफिकेशन आप तक तुरंत पहुंच सके। मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care, love you all, thank you.